अब्रीवन वेल्कम तुदा फ्रीश्टेडी एंड श्रीश्टेडी एंड सब्सक्राइब देखेंगे 50 थर्मोडाइनमिक्स के फ्रॉम आरकेजन तो अभी तक हम लोग 280 थर्मोडाइनमिक्स के अटेम्ट कर चुके हैं आज हम लोग 281 से लेके 330 थक के करेंगे और इस तरह से हम लोग थर्मोडाइनमिक्स यह फिनिस करेंगे दीर दीर टेक तो इस्टार्ट करते हैं तो पहला कोशन है 281 वाट सुट विदा लिम्टेशन ऑफ हॉट और कोल्ड रिजर वायर तेंपरेचर एफ टू तेंपरेचर मसीन पंस हीट इंटु दा हॉट एसडीर वायर एसफ लेव एस गोड रिजर वायर एड वर्ट इस डण ऑन शेटं तो इसमें देखिए कोड रिजर वायर ते हॉट जो है वो ट्रांस्वर होगी तो है आपका जो पोल रिजर वायर होगा वह वह पॉजिटिव यह वह वह होगा पॉजिटीव तेंपरेचर from hot and cold reservoirs if a two temperature machine operates between two positive negative temperature will be extracted from hot source मतलब जिसका temperature ज्यादा होगा वहां से heat abstract होगी और जिसका temperature लोगा वहां पे heat होगी क्या होगी reject होगी ठीप मला high temperature से low temperature की तरफ होगा बी पाल्ट इसके बाद 283 वार्ट विच इस दा रॉंग एजमिशन फॉर काल्कुलेशन ओफ एर इस्टेंडर एफिसेंसी और प्रोसेसे सार्रिवर्सिवल साही है इस स्पेसिफिक हीट रिमेंस कॉंसेंट अट अल टेंपरेचर यह भी साही है नो अकाउंट ऑफ दा मेकेनिज्म ऑफ हीट ट्रांसफर इस कंसीडर्ड यह भी साही है गैसे डिसस्येट एट हायर टेंपरेचर यह गलत है और वर्किंग सब्स्टेंस इजा पर्फेक्ट गैस यह भी साही है ठीक कोरेक्ट ऑप्सफिंग्स आपिः जाये जैके डिब ऑचिसमें रॉंग ही जब्सटेंस पुछा था मईएग्स यह भार यायजवेश्ये पार्फेक्चक मोल्ड लीटेशंट केoubtर निघरवाईट य९ह-वह कोップ्ल ऑप 해서 kaçठ हो गिया इकिसमें बल्सट् anlam सेंटीए तो आपका टी हो गया 300 कल्विन एसके बाद क्या है ही ट्राइट कॉंस्टेंट प्रेशर प्रेशर आपका कॉंस्टेंट है इस वाल्यूम भीकां ट्री टाइम अगर वीवन इकल टू वी है तो वीटू इकल टू हो गया थी वी टिक अब इसके इन्हों में टेंपरे प्रेशर आपका टी टू आगया 900 कल्विन अगर को आपको आएगा 627 इंटिए थी तो इसका बुक सॉल करिएगा इसका ट्री शेक एककॉल इंटू पेटली अर्थॉम्शन एफेक्ट तो यह बंद्टू इस्सिमिलर मेंटल्स और हीटेड एट वन and cooled at other EMF is developed proportional to difference of temperature at two ends okay so correct option is C part यह है आपका petlier thompson effect इसका 287 है all diesel cycle except slow speed engine use following cycle dual cycle ठीक जो आपर dual cycle होती है यह होती है इस इस तरह है ठीक मलग है कि एक मलग हीट यह एड होगी इसमें supplied होगी वो पार्शली constant pressure और constant volume दोनों पर होगी ठीक तो यह होगी आपी मलग हाई speed के लिए होगा mixed dual okay इसके 288 है second law thermodynamics defines तो second law thermodynamics क्या define करता है entropy ना तो इसका correct option यह पालत हो गया इसके 289 gas turbine works on तो gas turbine आपकी breton cycle पर पर करती है तो breton cycle होती है उसमें दो constant pressure process होते है टेक तो यह आपका correct option होगी constant pressure cycle इसके 290 cycle यूज़ दिन thermal power plant तो thermal power plant में कौन सी cycle यूज़ करते है rankine ठेक तो इसका character option होगा rankine वो इसमें दिख नहीं रहा है तो इसमें लेकिन इसके लेकिन सही option होगा rankine cycle ठेक अब इसके 291 का भी थोड़ा misprint है तो इसमें देखिए इसमें flow work पूछा है तो अब लो PV लगाईएगा ठीक फ्लोवर किया ही होता है पीवी एक है 292 है calculate the enthalpy of 3 kg of root that occupies the volume of 1.5 meter cube is the internal energy 3.5 megajules per kg and the pressure is 0.3 mega newton per meter इसके तो इसने enthalpy पूछा है enthalpy क्या होता है यू प्लस PV अभी इन्होंने यू कितना दिया है तो इन्होंने दिया है 3.5 megajules प्लस इन्होंने pressure कितना दिया 0.3 meganeuton और वो कितना दिया है volume 1.5 तो इसको आप लोग solve करिए 3.5 plus 0.3 into 1.5 तो इसमें जो answer है वो सही होगा टी इसको आप लोग solve करिएगा ये एक बात इसमें ध्यान देने वाली है कि जो आप लोग ये u की value put करेंगे इसको आप लोग mass से multiply करके put करेंगे क्योंकि देखिए PV जो हता है वो मलगी mass के साथ आती ही इसकी युनिट टे इसमें हम लोग को mass से multiply नहीं करना पड़ा दे बट इन्होंने इंटर्नल एनर्जी दिये वो पर किलोग्राम में दिये तो आपको 3 जो दिया है यह यह आपको 3 किलोग्राम अ फ्रूट दिया है तो इतने multiply होगा तो यह आपका हो जागा 3.5 into 3 तो यह कितना हो जागा आपका 10.5 10.5 plus 1.5 into 0.3 तो यह मलगी according to me यह जागा 10.95 तो यह हो गया आपका 292 इसके बाद 293 है है आइसानोंच प्रोसेस ने टी स्डाइग्राम इस डइंजय हो गया तो इसमें आइसे इन्टॉफिक प्रोसेस के कैसे कैसे सूह करेंगे जिसमें की एन्टॉपिक कॉस्त्ट को डीकल आई को ठीक रचन के थाठीक टॉर अईपनेंसन इननोजल इस अतो जोनर्还 sentenced क्यांट ही एब दिन्सक्राइब स्यक्तला में नाय ऑफ्पा क्या प्रियंट य Σ्वुर्श रू संते हैं न की हoot मैंकर मेंlish बडिकर दिन्सक्राइब थर्म झानीज करल केकश टर्मा केंड़ टिन्ध भाल्ट पर ऋब तु' होना चाहिए, so correct option is debult, इसके 297 है choose the correct statement a property of a system, जो property होती ही system की वो point function होती है, तो इसमें correct option होगा e belt, इसके बाद 298 है entropy is called the property of a system because, तो entropy को हम लोग बोज़ाइब बोल्टी of a system क्यों होती है, क्योंकि it has a single value at each equilibrium state ना, दो आइसे टूपिक लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर सकती है तो यह हो गया इसके बाद यह है सी वाल्ट एक टू- mr. नई-n-i-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n-e-n तो बल्क मॉडलिस तो आपको पता ही है चेंज इंपरेचर ना डिवाइड़ वाइचेंज इन वॉल्यूम इंटु वॉल्यूम तो देखे एपर में का पर दिया है यह यह इपर टेक्ट ऑप्शन इस एपर्ट इसके बाद 302 है टेंपरेचर अपर ऑदर ऑफ माइनस 150 डिए अगर दू गैसे सद्वनी मिक्स अप विद इच अधर तेन रिजल्ट एंट्रोपी ओफ दा सिस्टम देखे अगर दो गैसे को मिक्स करते हैं तो ना क्या होगा डिस ओल्डर उनका मला की जो अल्डर होगा वो मला की वह इंक्रीज हो जाएगा डिस अल्डर ना तो तो 304 question ही आई है तो इसमें पी entropy आपकी increase कर जाएगी इसके बाद 305 है when a process undergoes a complete cycle then the change of entropy will be मुला भी cycle हो गई है तेक मला कि reversible process हो गया है और reversible process के लिए जो entropy change होगा वो कितना होगा zero take correct option is C part इसके बाद 306 है if air is compressed area particularly from atmospheric condition ना cylinder having compression ratio of 6 then pressure at the end of compression cell V तो ये इतना होगा more than 6 atmospheric pressure आपकी अच्छान म्ला कि a d अच्छान हो रहा है ना तो इसमें क्या लाओ वहा है पीवी की बाप और गामा ना तो इसमें क्या होगा more than 6 atmospheric pressure इसके 307 है अब प्रोसेस विज अंडर्गोज एनर्जी लॉस्ट दू फ्रिक्शन तो जिसमें एनर्जी लॉस्ट दू फ्रिक्शन हो रहा है वो प्रोसेस एरी रिवर्सिवल होगा ठेक अब फॉस्के 308 है विज व फोलोविंगा एक्समे प्रोपेली मतलग हुआ कि वी इंट्रीनेटी इनर्जी ओसे तो एनेर्जी और इंट्र भी यह सभी ही है, तो correct option is E part 309, which of the following is not an extensive property, तो मलगा कि कौन सी intensive property है, मतलब कौन सी independent of the mass है, तो वो हो गई आपकी density, तो correct option E part हो गया, तो 310 है, the cyclic integral of del q minus del w for a process is equal to, तो गया होता है, वो होता है आपका internal energy है, तो cyclic integral के लिए internal energy क्या होगी, 0, तो तो इसना correct option होगा C part, तो 311 है, तो del q minus del w मतलब कि यह internal energy की बात कर रहा है, for ideal gases is dependent on temperature only, so correct option is B part, 312 है internal energy and enthalpy of an ideal gas और function of internal energy and enthalpy of an ideal gas function होती है, तिर्फ टेंपरेचर की, तो correct option is E part, तो 313 प्रोसेस अगर स्पॉंतिनसली, इफ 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 इट्स इंट्रोपी तो अगर इसकी इंट्रोपी इंक्रीस करेगी, तो प्रोसेस अगर स्पॉंतिनसली टेक, इसके 314 अगर एंडर कर वों TS डाइग्राम रिप्रिजेंट था, तो एंडर एंडर टीस डाइग्राम में वो रिप्रिजेंट करता है, heat transfer for reversible processes, correct option is C part, इसके 315 है, Gibbs free energy की equation क्या होती है, वो होती है, G equal to H minus Ts, इसके हाथे Helmholt function क्या होती है, वो होती है, F equal to U minus Ts, okay, इसके बाद है, if M1, M2, M3 be molecular weights of constituent gases and M1, M2, M3, their corresponding mass fraction, then the molecular weight capital M of the mixture is equal to, तो क्या होगा इसका, इसका होगा है e part 1 by small m1 by capital M1 plus small m2 by capital M2 और इसी तरह से, जितने भी आपके होगी होगी, gas होगी, इसका 318 है, 2 gases, with their molecular weight 28 and 44, expanded constant pressure through the same temperature, the ratio of quantity of burden, तो देखे, अगर हम इसका molecular weight 28 है, उसका हम मालिए 1 gas, तो इसमें वर्टन किता होगा, P into delta V, अब PV का क्या लिख सकते हैं, Nr delta T, अब N को हम लोग क्या लिख सकते हैं, small m by capital M, और delta T, अब इसमें, इसमें जो can, जो आपका denominator में molecular weight, यह हमें पता है 28, वहला कि जो work done आ रहा है, वो inversely proportional आ रहा है, molecular weight के, तो इसमें क्या होगा, WA by WB, inversely proportional, तो A का कितना है, 28, B का 44, तो यह कितना होगा, 11 by 7, तो correct option हो जाएगा, B part, 11, 11 is to 7 होगा ratio of work done, इसके बाद, how much mass of oxygen is required to convert 1 kg of carbon into C1, 11 by 3 of CO2, तो यह C plus 2 equal to CO2, 1 kg का रहा होगा है, 11, 3, CO2 है, तो यह कितना होगा, तो यह आपका होगा, 11 by 3 minus 1, तो यह कितना होगा, 8 by 3 kg, इसके बाद, 320, work done in compressing 1 kg of gas diabetically from P1 V1 T1 to P2 V2 T2 is equal to, तो यह होगा का CV T2 minus T1, इसके बाद, 320, work is considered to be a superior form of energy as compared to heat energy, की बिकाज वाइल वर्क कैन वी फुली कंवल्टेट ही तो ही तो इसा करेक्ट ऑप्शन होगा सीपल्ट इसके बाद 322 ट्रीपल पॉंट ऑफ प्योर सबस्टेंस इस पॉंट एट विच सॉलिट लिक्विट एंड गास एक्जिस्ट तुगेदर डीपल ट्रीपल पॉंट वही सबस्टेंस वह एक्जिस्ट करता है सुपर सेचुरेटेट फ्लूड फेज में टेक्ट ऑप्शन इस इपाल्ट इसके 329 यह 324 ट्रीपल पॉंट ऑफ प्योर सबस्टेंस और पीवी डियाग्राम इस रिप्रेजेंटेड वाई तो इस तरह सो था आपका पीवी डियाग्रा तो इस वी डियाग्राम में जो ट्रीपल पॉंट लाइन टिक हों लाइन टिकट है और प्रिक्ट ऑप्षवी ट्रीजेटेड फीच्प्रक्ट E parट यह 325 चैबić ट्रीफल पॉंट टेंपरेचर में अट इंतर प्रिसर और ओंड इन्टेड इंटे अरशन गवाईए तो चर्क्रेक्टरी दे रिचनी भी रहती है टेड इस इकल तो देच माइनस वी डी पी शिबक इसमें कॉंस अप्शन से यह आई अप्शने एक पाटिक एक थी टूंटी सेवन वन वाट और बाइनर्जी इकल तो तो तहीं हो थै थर्टी सिक एंड़ किलो जूल तो इनेर्जा eLab किए दो फॉलफ इस ह Ting रावर की यूजिंट वाट एन्थी इंडकी दो इनकी सिग जून पर केल्विन डियू हो गए आपके 50 question tick अब इसमें हम next lecture में देखेंगे 331 से लेके 380 तक और इस तरह से हम दो इसको finish करेंगे so thank you guys and subscribe this channel